Hello guys, welcome back to html tutorials. आज के इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे इटैलिक टैग के इटैलिक टैग हम क्यों यूज़ करते हैं टेक्स्ट में। तो आपको पता है कि कोई भी टेक्स्ट होता है जब हम उसको इटैलिक करते हैं तो उसका जो फ़ॉन्ट होता है वो थोड़ा सा तिरछा हो जाता है। मोस्टली हम इसको डेफिनेशन पर्पसेस में यूज़ करते हैं। आपने मोस्टली बुक्स में देखा होगा टेक्स्ट को जो कि डेफिनेशन की फॉर्म में होते हैं तो वो थोड़े से तिरछे होते हैं। तो बेसिकली html में अगर हम उस जैसा टेक्स्ट अगर हमने क्रिएट करना है तो हम इटैलिक टैग को यूज़ करते हैं। Italic tag is use to make text in italic style. Italic tag को हम यूज़ इसलिए करते हैं टेक्स्ट को इटैलिक स्टाइल में बनाने के लिए। This I tag is use to make text in italic style. तो इटैलिक स्टाइल के लिए आपको ये वाला टैग यूज़ करना होगा। लाइक आई को आपने दो एंगल ब्रैकेट्स में लिखना होगा। सिमिलरली आपने उसका एक क्लोजिंग टैग लिखना होगा और उसके बाद आपको पता है कि जो कुछ हमने एज ए टेक्स्ट या एज ए कंटेंट देना होता है वो टैग्स के दरमियान देते हैं। तो आपने जो टेक्स्ट को, जिस टेक्स्ट को आपने इटैलिक फॉर्म में, इटैलिक फॉर्मेट में आपने चेंज करना हो तो आप उसको इन दो टेक्स्ट के दरमियान लिखेंगे। अब हम इसको प्रैक्टिकल देखते हैं। उसके बाद हम इटैलिक टैग के साथ जो हमने प्रीवियस ट्यूटोरियल में बोल्ड टैग को हमने यूज़ किया उसको भी हम कंबाइन यूज़ करेंगे और उसको हम पैराग्राफ की फॉर्म में भी देखेंगे। सो गाइज़, हम टेक्स्ट एडिटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं और आप देख सकते हैं कि मैंने जो यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा है और पहला जो हमारे पास लाइन ऑफ टेक्स्ट है उसमें मैंने इटैलिक टैग को यूज़ किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने उसका ओपनिंग टैग, यहाँ पे उसका मैंने क्लोजिंग टैग लिखा है। अब हम इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद हम इसको ब्राउज़र में देखते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारे पास टेक्स्ट है, लाइक यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक इटैलिक फॉर्मेट में है। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा तिरछा है और जो हमारे पास पहले फुल स्टॉप पहली लाइन के बाद जो टेक्स्ट है वो रेगुलर फॉर्मेट में है, आप उसको देख सकते हैं। तो ये हमारे पास बेसिकली एक इटैलिक फॉर्मेट है कि आप html web page में अपने टेक्स्ट को इटैलिक फॉर्मेट में कैसे लिखते हैं बाय यूजिंग इटैलिक टैग। अब हम देखते हैं अब हम देखते हैं कि हम इटैलिक के साथ साथ जो हमने प्रीवियस ट्यूटोरियल में बोल्ड टैग को यूज़ किया था हम उसको कंबाइन कैसे लिखते हैं। तो इटैलिक टैग से पहले आपने यहाँ पे बोल्ड टैग को यूज़ कर लेना है, ठीक है। बोल्ड टैग को यूज़ कर लेने के बाद आपने इटैलिक टैग के जहाँ पे क्लोजिंग टैग है वहाँ पे आपने बोल्ड टैग का क्लोजिंग टैग भी लिख लेना है। तो अब जो हमारे पास जो आउटपुट आएगी वो एक तो जो हमारे पास ये लाइन है वो एक तो इटैलिक फॉर्मेट में होगी, दूसरा वो बोल्ड फॉर्मेट भी होगी। हम वहाँ पे कंबाइन जो हमारे पास दोनों टैग्स हैं हम यूज़ कर रहे हैं, इस वजह से जो हमारे पास जो आउटपुट आएगी वो उसमें दोनों टैग्स का जो है आपको अफेक्ट नज़र आएगा। तो हम इसको हम सेव करते हैं। सेव करने के बाद हम इसको ब्राउज़र में, इस ब्राउज़र को हम अगेन रिफ़्रेश करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारे पास पहली लाइन है वो एक तो बोल्ड भी है, सेकेंडली जो हमारे पास फॉर्मेट है टेक्स्ट का वो इटैलिक वे में भी है। तो यहाँ पे हमने इन दोनों टैग्स को कंबाइनली यूज़ किया है। अब हम अब हम चाहते हैं कि हम इसको पैराग्राफ के फॉर्मेट में लिखें, लाइक जो हम लाइक हमारे पास अगर कोई पैराग्राफ है उसको हम बोल्ड भी करना चाहते हैं, उसको हम इटैलिक भी करना चाहते हैं, तो हम इन दोनों टैग से पहले पैराग्राफ टैग को यूज़ करेंगे और जहाँ पे हमारे पास बोल्ड टैग हमने क्लोजिंग बोल्ड टैग को यूज़ किया है, उसके बाद हम क्लोजिंग पैराग्राफ टैग को भी यूज़ करेंगे। सिमिलरली हम इसको अब दोबारा सेव करते हैं। सेव कर लेने के बाद हम इसको दोबारा यहाँ पे रिफ़्रेश करते हैं ब्राउज़र को, तो आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास पैराग्राफ की फॉर्मेट में आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास लाइन ऑफ टेक्स्ट था वो पैराग्राफ की एक तो शेप में है, दूसरा वो बोल्ड भी है और थर्ड ये कि उसमें हमने उसका जो फॉर्मेट है वो इटैलिक भी है। सो, ये हमारे पास इटैलिक और बोल्ड और पैराग्राफ हमने कंबाइनली यूज़ करके भी देखा है। सो, ये काफ़ी इजी है, आप इसको प्रैक्टिकल कीजिएगा। So that was in this video, thanks for watching.